हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। सड़सठवीं B C Bihar S C C Bihar दरोगा अन्य एग्जाम को ध्यान में रखते हुए घटना चक्र की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग सामान्य विज्ञान के रसायन शास्त्र के क्वेश्चन को देखते हैं ताकि एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आए तो आपका ना छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं रसायन शास्त्र के क्वेश्चन। आज का टॉपिक है अपमार्जक। इसका हम लोग नोट्स में देखते हैं। अपमार्जक डिटर्जेंट एक विशेष प्रकार का कार्बनिक पदार्थ है जिसमें साबुन की तरह मैल साफ करने का गुण होता है। अपमार्जक साबुन के स्थान पर कपड़े धोने तथा बर्तन व अन्य घरेलू वस्तुएं साफ करने के लिए में प्रयुक्त किए जाते हैं। साबुन का उपयोग केवल मृदु जल में किया जाता है, कठोर जल में नहीं, परंतु इसके विपरीत अपमार्जक मृदु और कठोर दोनों प्रकार के जल में उपयोग किए जा सकते हैं, क्योंकि अपमार्जक कठोर जल में उपस्थित कैल्शियम और मैग्नीशियम आयनों के साथ जल में अविलेय लवण नहीं बनाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, रासायनिक संरचना की दृष्टि से अपमार्जक प्रबल अम्ल प्रबल क्षार से बने अति उच्च अणुभार के लवण होते हैं, जिसके धन धनायन या ऋणायन में 12 से 18 कार्बन परमाणुओं की लंबी श्रृंखला होती है। उदाहरण के लिए देखें तो सोडियम लैरिक सल्फेट यह एक प्रमुख ऋणायनी अपमार्जक है जिसके ऋणायन में 12 कार्बन परमाणुओं की लंबी श्रृंखला होती है। अपमार्जक का जलीय विलयन उदासीन होता है, अतः अपमार्जक बिना किसी हानि के कोमल कोमल रेशे से बने वस्त्रों को साफ करने में प्रयुक्त किए जा सकते हैं। साबुन का विलयन जल अपघटन के कारण क्षारीय होता है, जो कोमल वस्त्रों को धोने के लिए हानिकारक है। साबुन के बारे में देखें तो उच्च वसा अम्लों जैसे पामिटिक अम्ल C fifteen H thirty one C O H, C stearic अम्ल C seventeen H thirty five C O H आदि के धातु लवण साबुन कहलाते हैं। साधारणतः उच्च वसा अम्लों के जल में विलेय सोडियम या पोटेशियम लवणों को साबुन कहते हैं, क्योंकि उसमें मैल साफ करने का गुण होता है। उदाहरण के लिए sodium stearate C fourteen H thirty five C O N A एक साबुन है। साधारण साबुन तेल वसा के क्षार द्वारा जल अपघटन के बनाए जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, तेल या वसा का कास्टिक सोडा विलयन क्षार अन्य क्षार द्वारा जल अपघटन करने में साबुन और ग्लिसरॉल बनते हैं। यह क्रिया तेल व वसा का साबुनीकरण कहलाती है। नेक्स्ट देखते हैं, तेल या वसा के साबुनीकरण द्वारा प्राप्त साधारण साबुन उच्च वसा अम्लों सी एट सी एटीन के सोडियम लवणों का मिश्रण।
हैं, साबुन बनाने के लिए आवश्यक कच्चे पदार्थ है वनस्पति तेल या वसा। साबुन बनाने में मूंगफली, महुए, अरंडी, नारियल आदि का तेल प्रयुक्त किया जाता है। कास्टिक सोडा या कास्टिक पोटाश तेल या वसा का साबुनीकरण कास्टिक सोडा या कास्टिक पोटाश विलयन द्वारा कराया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं पूरक के बारे में। तो साबुन में प्रायः कुछ ऐसे पदार्थ मिलाए जाते हैं जिनको मिलाने से साबुन का भार और आयतन बढ़ जाता है, तो साबुन सुगमता से कठोर रूप में जम जाता है। इन पदार्थों को पूरक कहते हैं। सोडियम सिलिकेट, सोप स्टोन आदि साबुन बनाने में पूरक के रूप में प्रयुक्त किए जाते हैं। कपड़े धोने के साबुन में थोड़ा रेजिन बिरोजा भी मिलाया जाता है, इसकी जिसकी उपस्थिति से साबुन अधिक झाग देता है और उसकी मैल साफ करने की क्षमता बढ़ जाती है। अब हम लोग देखते हैं इसे रिलेटेड क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पदार्थ साबुन बनाने में प्रयोग होता है? तो वनस्पति तेल। इसकी व्याख्या देखें, साबुनीकरण की क्रिया में वनस्पति तेल या वसा एवं कास्टिक सोडा या कास्टिक पोटाश के जलीय विलयन को गर्म करके रासायनिक प्रतिक्रिया के द्वारा साबुन का निर्माण होता है, ग्लिसरॉल मुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, साबुन ग्रीस को हटाता है तो पायसीकरण द्वारा। इसकी व्याख्या देखें, पायसीकारक सामान्यतः ध्रुवीय समूहों युक्त लंबी श्रृंखला वाले यौगिक होते हैं। उदाहरण साबुन, सोडियम और पोटेशियम के वसीय लवण। साबुन के अणु में, में दो भाग होते हैं, लंबी हाइड्रोकार्बन शाखा C seventeen H thirty five जो कि वसा में घुलनशील है तथा दूसरा जल में विलेय ध्रुवीय भाग C O N A plus समूह। पायसीकरण के दौरान साबुन के अध्रुवीय एल्किल एल्किल समूह C seventeen H thirty five तेल का ग्रीज का घोल लेता है तथा ध्रुवीय समूह जल में घुल जाता है। तो इस प्रकार इसे ठीक प्रकार रगड़ा जाता है जो ग्रीस छोटी छोटी बूंदे के रूप में जल में निलंबित हो जाते हैं, जल के बहाव में सरलता से बह जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं अपमार्जक क्या है, तो इसका आंसर होगा शोधन अभिकर्ता। इसकी व्याख्या है, अपमार्जक साबुन से थोड़ा भिन्न सफाई करने वाले पदार्थ है। यह कठोर जल से कपड़ा धोने के काम आते हैं क्योंकि अपमार्जक कठोर जल में उपस्थित कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के आयनों के साथ कोई अविलेय अवक्षेप नहीं बनाते। यही कारण है कि यह कठोर जल के साथ अधिक झाग देते हैं तथा मैले कपड़ों से सरलतापूर्वक तेल व गर्द निकाल देते हैं। अपमार्जक जल का पृष्ठ तनाव घटा देते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, अपमार्जक मैले कपड़ों के कपड़ों से सरलतापूर्वक तेल व गर्द निकाल देते हैं, कारण अपमार्जक जल का पृष्ठ तनाव बढ़ा देते हैं। तो इसका आंसर होगा कथन सही है, कारण गलत है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कथन है, कृत्रिम प्रत्याक्षमक कठोर जल में अधिक झाग बना सकते हैं। कारण कृत्रिम प्रत्याक्षालक कठोर जल के साथ कैल्शियम और मैग्नीशियम के घुलनशील लवण बनाते हैं। तो इसका आंसर होगा कथन कारण दोनों सही है, कथन कारण का सही स्पष्टीकरण है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला है, कपड़े धोने के चूर्ण में अपमार्जक में सोडियम सल्फेट तथा सोडियम सिलिकेट इसलिए मिश्रित किए जाते हैं कि पहला होगा इसका चूर्ण सूक्ष्म रहे, दूसरा चूर्ण की क्षारीयता बनी रहे। तो इसका आंसर दोनों होगा। इसकी व्याख्या देखें, कपड़े धोने के चूर्ण में अपमार्जक में सोडियम सल्फेट मिलाने से क्षारीयता बढ़ जाती है तथा सोडियम सिलिकेट मिलाने से चूर्ण क्रिस्टलीय हो जाता है, जिससे वह सूक्ष्म रहता है। ताकि आपका रिवीजन हो जाए, यहाँ से कोई क्वेश्चन आपका एग्जाम में न छूटे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.